बाहर निकालो यार, बाहर निकाल यार।
नहीं निकालेंगे। दोस्तों, हमारा दिमाग एक रहस्य है जिसे आज तक थोड़ा बहुत ही समझा जा सका है। सोचो अगर इंसान अपने दिमाग के कोने कोने को समझ ले तो वो कहां से कहां पहुंच सकता है। हर बीमारी का इलाज आसानी से कर सकता है, चाहे वो फिजिकल हो या मेंटल। और सबसे बड़ी बात, दिमाग का मैप तैयार हो जाएगा, मतलब दिमाग का नक्शा, और उसे इंसान कंप्यूटर में भी ट्रांसफर कर पाएगा। मेरे कहने का मतलब है वो अपने दिमाग को Upload,
Upload.
जिससे consciousness और हमारी इंटेलिजेंस को कंप्यूटर में रन किया जा सकेगा। दोस्तों, ये जो कॉन्सेप्ट है दिमाग को कंप्यूटर में Upload करने का, आपकी फीलिंग्स, थॉट्स और मेमोरीज, इसको रिकॉर्ड करके कंप्यूटर पर रन करने का, इस कॉन्सेप्ट को होल ब्रेन एमुलेशन कहा जाता है। और इस विज्ञान को पॉसिबल बनाने के लिए इन तीन एरियाज में एडवांसमेंट चाहिए होगा। पहला, दिमाग को स्कैन करना। दूसरा, कि उतनी प्रोसेसिंग पावर और स्टोरेज बनाना। और आखिरी, अपलोडेड दिमाग के लिए वातावरण को क्रिएट करना। सबसे पहले मैंने बताया स्कैनिंग वाली बात। तो स्कैनिंग की बात करें तो अभी तक सिर्फ साइंटिस्ट नेमाटोड नाम के मिट्टी में रहने वाले कीड़े का ही दिमाग स्कैन कर पाए हैं, वो भी पूरी तरह से। वो कैसे? क्योंकि उसमें सिर्फ तीन सौ दो ही नर्व सेल्स हैं। उसके मुकाबले अगर इंसान को देखा जाए तो इंसान के दिमाग में करीब छियासी बिलियन से भी ज्यादा न्यूरॉन्स हैं और ये न्यूरॉन्स एक दूसरे से दस हजार कनेक्शंस बनाते हैं। और हमारी करंट टेक्नोलॉजी जैसे एम आर आई इंसानी दिमाग का नक्शा बनाने के लिए सक्षम नहीं है, लेकिन मेरा दिमाग पूरी तरह से सक्षम है इस वीडियो में स्पॉन्सरशिप डालने के लिए। ये तो ऐसे ही निकल जाएगी। Wondershare doctor phone screen unlock आपके एंड्रॉइड की स्क्रीन को अनलॉक कर सकता है उस समय में जब आप अपने मोबाइल का password भूल गए हो, चाहे वो pattern हो, PIN हो या fingerprint password, सबको खोल देगा। LG और Samsung के फोन को तो विदाउट data loss खोल सकता है और इसमें कोई स्पेशल टेक्नोलॉजी नहीं चाहिए, कोई भी इसे चला सकता है। यही नहीं, Samsung के फोन में तो गूगल की फैक्ट्री रीसेट प्रोटेक्शन को भी बाईपास कर सकता है। आपको करना क्या है, download and install doctor phone. अपने फोन को यू एस बी केबल पर लगाएं, सॉफ्टवेयर ओपन करके screen unlock पर क्लिक करो, then click on unlock Android screen, फिर प्रोसेस होने दो। कॉन्फ़िगरेशन कंप्लीट होने पर यह आपको वार्निंग देगा data loss की। अनलॉक now पर क्लिक करो एंड फॉलो the steps और बटन्स को दबाकर वाइप ऑल डेटा करना है, जिसके बाद फोन ऑन करने पर एकदम ब्रांड न्यू फोन बन जाएगा, जैसे कि कंपनी से निकला हो। गाइस, ये बहुत ही यूजफुल टूल है, definitely check it out. All links are in the description. चलो टॉपिक पर वापस आते हैं। वैसे बात किस पर कर रहे थे? हाँ, दिमाग पर बात कर रहे थे। मानो हमने अपने दिमाग को स्कैन कर लिया, मतलब दिमाग की सारी यादें वादें सब कंप्यूटर में डाल ली, पर हम अपने दिमाग की इंटेलिजेंस को कंप्यूटर पर कैसे चलाएंगे, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। हमारे शरीर में हमारा दिमाग बॉडी के साथ कनेक्टेड रहता है, उसे सबकॉन्शियस एक्टिविटीज लाइक like, जैसे हमारे दिल को धड़काए रखना, सांस को बनाए रखना, गर्मी होने पर बॉडी से पसीना छोड़ना, या एकदम डर कर हॉर्मोन्स का एक्टिवेट होना जिससे हमारे रोंगटे वगैरह खड़े होते हैं, ये सब हम कंप्यूटर में घुसकर कैसे करेंगे? और नए थॉट्स बनाना, इमोशंस मतलब भावनाओं को हैंडल करना, क्या ये सब कंप्यूटर रन कर पाएगा? सोचो अगर कंप्यूटर ये कर पाया तो हमें कंप्यूटर में इतनी ज्यादा जमीन ज्यादा चाहिए होगी, मतलब इतनी ज्यादा स्टोरेज, रैम और प्रोसेसिंग पावर चाहिए होगी, जो कि अभी तो पॉसिबल नहीं है। हमारे पास अभी मनुष्य का शरीर है। सोचो अगर हम कंप्यूटर में घुसते हैं तो क्या हम कंप्यूटर में घुसकर कोई आर्टिफिशियल बॉडी क्रिएट करते हैं, आर्टिफिशियल शरीर को क्रिएट करते हैं, बनाते हैं, या खुद कंप्यूटर हमारे शरीर को बनाकर देगा? क्योंकि हमें तो आदत शरीर में रहने की है। सोचो पलक झपकते ही हमारे दिमाग को कुत्ते के सर में डाल दिया जाए तो हमारे चार पांव हो जाएंगे, तो हम उसे एकदम से समझ नहीं पाएंगे।
ओ तेरी बहन की लग गई।
तो देखने वाली बात यह है कि कंप्यूटर इसको कैसे रन करेगा। और मान लो कंप्यूटर में हमारे दिमाग को बॉडी की जरूरत नहीं है, तो क्या हमारा दिमाग कंप्यूटर में घुसकर एक स्वतंत्र सोच रख पाएगा, एक इंडिपेंडेंट थिंकिंग? और मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल तो यह है कि मेरी और हमारी consciousness या हमारा दिमाग जो कंप्यूटर में स्टोर है वो हमारा या आपका ही होगा या एक डेटा बन जाएगा zero one zero one zero one जो सिर्फ कंप्यूटर में स्टोर है। और कंप्यूटर में data store zero one zero one जैसा ही होता है। अभी तक क्वांटम कंप्यूटर नहीं आए हैं। दोस्तों Amazon prime video की एक मूवी Upload में यह दिखाया गया है कि एक्सीडेंट होने के बाद एक बंदा या तो मर जाएगा या अपने दिमाग को कंप्यूटर में Upload कर सकता है और आराम से कंप्यूटर के अंदर जिंदा रह सकता है। उसको रहने के लिए सर्वर्स और graphical environment commercial software companies provide करवाती हैं। सोचो जैसा इस मूवी में हो रहा है, अगर वैसा रियल लाइफ में हो गया तो यह कंपनीज तो हमारे लिए भगवान बन जाएंगी। वो जब चाहे किसी बंदे को जिंदा कर सकती है और जब चाहे किसी बंदे को डिलीट कर सकती है। इसका मतलब हुआ मार सकती है कंप्यूटर के अंदर। अब बात करते हैं हमारा दिमाग Upload होने के बाद रहेगा कहां। ऑब्वियस बात है सर्वर्स में रहेगा, उनकी हार्ड ड्राइव के अंदर। पर क्या हमारे MIND को कोई बॉडी मिलेगी कंप्यूटर के अंदर? क्योंकि हमें तो बॉडी की आदत है। या वो zero one zero one zero one में ही घूमता फिरेगा। <clears throat> और मुझे लगता है कि जिस तरह से वीडियो गेम्स ने तरक्की कर ली है तो हो सकता है कंपनी वाले हमारे दिमाग को किसी वीडियो गेम के करेक्टर में डाल दें और हम रियल लाइफ में गेम को एंजॉय कर सकें, वो भी बिना मरे। मरेंगे तो भाई फिर से स्टार्ट कर देंगे साले। वैसे मजा आएगा ना free fire, B G M I real life में खेलने में, और उस वक्त हमें एक बॉडी भी मिल चुकी होगी। पर हर वक्त हम गेम तो नहीं खेल सकते ना। खैर इसका एक और एडवांटेज हो सकता है कि हम अपनी शक्लें कभी भी बदल सकते हैं और वर्चुअल एसेट्स खरीद कर, जैसे कि मैं जी टी ए फाइव में एक करेक्टर बन चुका हूं रियल लाइफ में, तो मैं वर्चुअल मनी से अपना घर खरीद सकता हूं, पेंट हाउस खरीद सकता हूं और मजे से लग्जरियस गाड़ियों में घूम सकता हूं। बस ग्राफिकल डिजाइन बनवाओ और क्या पता फ्यूचर में ऐसे एंड्रॉइड्स बन जाए, मतलब एक रोबोट की बॉडी जिसमें हमारे दिमाग को डाउनलोड किया जा सके। भैया फिर तो मजे आ जाएंगे। बॉडी है, बॉडी की आदत होती है हमें, तो लोहे की स्टील की बॉडी भी मिल जाएगी। होने को तो कुछ भी हो सकता है। There could be endless possibilities. What do you think? क्या आपको लगता है आने वाले समय में यह पॉसिबल हो सकता है? मुझे तो लगता है हाँ, मैं साठ परसेंट हाँ में जवाब दूंगा। और अगर ऐसा हो जाता है तो हम ये कह सकते हैं कि consciousness ही जिंदगी है, चेतना ही जिंदगी है। उसे Upload कर लिया तो लाइफ और डेथ का मतलब ही चेंज हो जाएगा।
फ्यूचर का पता नहीं, पहले मुझे बाहर निकालो भाई।
<laughs> तू तो पहले से ही बाहर है। <laughs> क्या एक्टिंग की है। <laughs> आप कंप्यूटर में घुसकर क्या करना चाहते हो? सुपरमैन बनना चाहोगे या कोई विलन? जैसा कि आप सबको पता ही है, इस चैनल पर सिर्फ अनबॉक्सिंग ही नहीं होती है, बहुत सारी टेक्निकल नॉलेज बांटी जाती है। मैं कंप्यूटर में घुसता हूं, आप लाइक वाले बटन में घुस जाओ।
Son por ahí todos y todas esas poses que tú conoces gracias a mi mujer. Ni tu amigo, pero en vivo solo contigo disfruto el show, bebé. Alright, cita, dime pa' dónde vas, que yo te caigo donde sea. Eres perfecta mujer, de la cabeza a los pies. Tú pasas de mi nivel, tú tienes el piquete. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. Eres perfecta mujer, de la cabeza a los pies.